नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आज सुबट आइंस में आप सभी का स्वागत है सभी देश्वासियों को इद मुबारक 25 मैं खुसियों का दिन है पवित्र तेवार रमजान का महिना आज इद बड़े धूम धाम के साथ भारत भर में मनाई जा रही है सभी को मुबारक बाद भेजते हुए राजेस गुपता जी एक फोजी हैं रच्छ विवाग में सेवा के बाद अब समाज को एक साथ करने के लिए हमेशा तात पर कंधों से कंधा मिला कर खड़े रहते हैं और हमेशा सभी लोग को इद मुबारक बाद देते हुए हमेशा संदेश अच्छे आए सभी लोग कुसलता की कामना करते हुए सभी लोग एक साथ रहे यही कामना करते हुए राजेस गुपता जी के जुबानी से एक रिपोर्ट जब एक महिना रमजान का खतम होता है तो उसको इद की रूम में मनाते हैं और उसमें सबसे पहले नवाज अदा करते हैं और नवाज अदा करने के बाद जो है सबको बदाहिया देते हैं एक दूसरे से मिलते हैं चुकि कोविन-19 का जो यह प्रकोब चला है उसलिए मेरी आ बैटकर ही अपनी भावनाओं से गले मिलिए भावनाओं से दिल मिलिए और दिलों को मिलाइए क्योंकि हमारा जो यह पवित्र महिना जो था उसमें हम लोगों ने बहुत ही बरकत की प्रातना करी बहुत ही प्रेम मौबत की प्रातना करी बहुत ही रोग की साहता करी और जगाते हैं हर हमारा रम्जान का हम अपर करके ये के रूप में अग विल्डस का कमनता है उस पर हम अपने डेशवासियों को शोक्त समय घृठीन डोको जो विर्ञान का यह नहीं डिका ये मैं अश्कोरण मेंす और गधायां कि इतने गर्मी में इतने कठें दोर में उन्होंने रमजान का रोजा रखा और रमजान का महीने में रोजा को बहुत अच्छे से पादन करके आज ईद मनाने के लिए सब लोग घर में खटे हैं तो नमाज भी आप घर के अंदर पढ़िए, सबको सुबकामनाई भी घर के अंदर दीजे और गले से गले मिलिए, दिल से दिल मिलाइए, मगर आप घर वैट के मिलाइए, यही आपकी सबसे बड़ी जो है, इस COVID-19 को हरानी की, आपकी सबसे बड़ी जीत, और हमारे देश की स आगे बढ़े भारत देश, यही हमारी आप सब लोगों से सुबकामनाई है, और यही आप से प्रात्ना करता हों कि ईद की सुबकामना के साथ, आप लोग घर में बैटके सिमया खाईए, मिठाये खाईए, फन खाईए, दूसरे बेखिलाईए, मगर कैसे प्यार और महबब से बिंति और प्रात्ना यही मेरा आप लोगों से एक आग्रह भी है, इसका पालन जरूर करे जाहिं जैभारत, भी है कि इसका पालन जरूर करें जैहिं जैभारत, तक लोगों से बिंति है कि आप सवच्छ सुन्दर रखे अपना घर, और बेटी बचाओ, बेटी सब्सक्राइब लाइक करें और आइकोन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए धनबाद